तलिए सबका स्वागत है सीयल के रेर अपरेल 2022 को वा था उसके रीजिनिंग वाले पार्ट का सॉलिशन फर्स सिफ्ट है आपके सामने तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो सेर करते वे जाए चैनल को सबस्क्राइब करते वे जाए अगर आपको इसी तरह से हर सब्जेक्ट के वीडियो चाहिए प्रिविएस एर के और आपके टोपिक वाइज वीडियो जाए अगर आपको चाहिए और आपको इसके लावा पीडियेफ जाहिए जो हम पढ़ाते तो यह जो नंबर है सेवन जीरो वन फाइफ त्री एट टू एट नाइन थिन पर आप वाटसप कर सकते हैं आपको बेसिक से लेकर हाई लेबल तक पढ़ना है तो आप हमारी एप को इंस्टॉल कर सकते हैं चले हर प्लेटफोर्म से आप जुड़ते वे जाए हमसे और सीखते वे जाए और काम्याबी की राह पे बढ़ते वे जाए पहला प्रशन आज की क्लास का आपके सामने है सबसे नमर निवे दने हैं कि वीडियो सेर करते वे जाए है आनंद उठाते वे जाए है सब को वारी गुड मॉर्निंग सबका स्वागत चलिए साब पहला पशन आपके सामने बताए क्या उत्तर आएगा देश जानना चाहता है स्री निज्जा अपने घर से नाइन नो किलोमेटर पस्यम के और चली फिर दक्षियन के और मोड़ी गैरा किलोमेटर चली फिर पुरू के और तेरे अंतर पस्यम का प्रारम से कितना दूर सबको वेरी गुड मॉनिंग सबका स्वागत है बताए क्या उत्तर आएगा ० में wed में कितना व या नुक फिर सौथ में कितना घ्यारा फिर आपका इस्ट्रम में कितना घुंबी है 30 फिर वापिस वेस्ट में कितना चाहिं बोरी सब्सक्राइज के Türk अचली में घ॥े उसक्तर तरह होता होता दूसरे को बचा तो आपका अंसर है आपको कोई डाइग्राम बनाने के जरूरत भी आप अंसर दे सकते दूसरा प्रशन बताए क्या एंसर आपके सामूंगे चलिए बताईए बहुत ही आसानी से होने वाले प्रशन है फोड़ा सा महनत करेंगे इतने में हांजी वेरी गुड़ मॉर्निंग सबकर स्वाग देख लिए थोड़ा हिंदी में देख लिए आप अन्सोल करना शुरू करते हैं सबसे पहले आपको इंट साइन का मतलब पता होना चाहिए हैस्टेक का मतलब है एबी का पिता है मतलब जो हैस्टेक के साइन से पहले वाला है वो बादवाले का क्या है पुत्तर है पिता है परसेंटेज का मतलब एबी की माँ है मतलब जो परसेंटेज से पहले वो बादवाले की माँ है अगर उल्टा लिखा होता तो आपको उल्टा सोचना पड़ता अब आपके सामने एक्वेशन है और इसको सॉल करने के लिए ऐफ से पहली वाद वाले किया वहें देवलू किसकी मैन आपकी यूप की बहन आपकी यूप का जरे अपता आपन नहीं पता है इस लिए आपन बराबर बनाते ऊपर वाले पीडी में आएंगे तो नीचे बनाए आये N, N का मतलब पुत्र है, पहले वाला बाद वाले क्या है, पुत्र है, तो R किसका पुत्र है? W का? पता होई देखते हैं, पुत्र को नीचे वाले PD में ले का तो नीचे लेके आएंगे, वापिस N है, एच किसका पुत्र है? R का? आएए वापिस आपके सामने क्या आगया एड़ दर एड़ दर एड़ दर एड़ दर एड़ दर एड़ का मतलब बहन है तो S बहन है किसकी आएए यहां पर परसेंटेज लगा परसेंटेज का मतलब क्या है अगर आप परसेंटेज का मतलब देखेंगे तो क्या है आपका A, B की मा है, मनलब पहले वाले बाद वाले क्या है, मा है, तो S की आ है, सुरी T किस की मा है, S की मा, अगर S की मा होगी और ये दोनों बहन भाई है, तो ये दोनों क्या हो गए है, पती पतनी हो गए सिद्धी सी बात है आए जी आपका क्या है है स्टेक में और स्टेक का मतलब है अगर आप देखेंगे तो सोरी पहले टी और एम में देखेंगे एम इसमें किसका पिता है टी का पिता पिता होगा तो बराबर आएगा यहां पर और अगर आप देखेंगे तो जी किसका पिता है एम का पिता है कि क्यों है स्टेक का मतलब पिता होता है आई अब पढ़िएगा इन में से कुन सा सही नहीं है जी टी का दादा है तो जी टी का क्या है दादा है सही बात है पिता जी के पिता जी क्या होते है दादा जी होते है टीचे लेडी जो तो क्या होगए इसके दादा जी ये वाली बात तो सही है आर टी का पती है तो आर टी का पती है सही बात है आए डबलू एच की नानी है क्या डबलू एच की नानी है क्या नानी है क्या नानी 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 होती है लेकिन समझाने में थोड़ा टाइम लगता है बिना अगर आप देखे करेंगे तो अराम से बता कि चलिए सबको वेरे गुड मॉर्निंग सबका स्वागत हम ठीक है अब बतायों आप ऐसे अगला परशन बतायों पांच के विप्रित क्या होगा कि रिखे कहना चाहा Yo पांच के विपरित् क्या हो जों पांच के विपरित् क्या है कि मैं देखती बता सकता हूं ये कऴिए कैसे, गोहर से सुनियेगा, 5 मुझे दिखाई नहीं दे रहा है, जो दिखाई नहीं दे रहा हैं, वो उसी के विपरित होता है, जो हर जगे common हो, और इनमें हर जगे क्या common हैं, आपके सामने एक common हैं, आप डारेक्ट णवर दे सकते हैं, यहाँ पे हर जगह क्या है वेग्या एक When a John आप नव्हाराम से आंसर दे सकते एक आंसर आईगा जो common उता उसके المध्री नहीं होता हूँ दिखाई नीदेता उत्यव्या कोम्हार जगा ऑफ हर जगुए है एक है आब वैसे भी आईडिया लगा सकते हैं यहां पर देखिएा एक आपका common ओ तो क्या करिए गा इन दोनों में से किसको उठाइएगा उसको उठाइएगा जो क्या है common तो क्या कर्ये common के clockwise भूएज में घूमें गए तो एक दूसरे के विप्रीत आएगे दो कहई कि इतना तीन यह पर थो बच गया उसके कितना है आपका पांod होता है उनिमेंशन मेठर देंगे आपके पास कितने नंबर एक का नहीं हो सकता है करें चार से वाले यहां पर देख़ें49 तो सकता तीन हो सकता एक विपरित ना चार हो सकता ना तीन हो सकता मैं अटाच चुका हूं तो क्या बचा है पांच बचा है तो एक और पांच एक दूसरे क्या होंगे विपरित होंगे आपका अंसर आजाएगा आसानी से उने वाला प्रशन आराम से किया जा सकता है लेकिन आपक करते वे जाए आनंद उठाते वे जाएएगा जितना पढ़ेगा इंडिया उतना ही भड़ेगा अच्छे प्रशनों में से एक प्रशन क्या किजियेगा इसकी रेंग कितनी है आठ है इसकी कितनी है पंदरा है इसकी बाइस और इसकी कितनी है उनती से आठ पंदरा बाइस को दिखना अच्छा ने लिगा है कितना लिखेगा ट्वन्टिनाइन लिखेगो यहां से यहां तक आए तो साथ जोड़ Ten चुटएगा यहां पर विता है तो तीन में साथ जोड़ेंगे तो दस अब इसको जोड़ने के लिए आफ देनियोंग्हास करें इनटीश में जोड़ेंगे फिर 26 minus करेंगे गई जफा टिन खरिएगा दस मतलब j आयेगा तो इसको तो कितना करेंग है अब है और दीस क्या तक क्या होता है 30 होता है ऑफ लिक सकते हैं कि रो november 26 present ऍटिक में को कहते म हैं 32 में से 8 कम करेंगे तो कितना बचाएगा आपके सामने 24 और 24 मतलब क्या होता है एक्स होता है आप इसको टाटा वाइवाई कर सकते हैं यह दिमाग आपका हाथ क्या चलना चाहिए कि कब किसको क्या लिखना यह जरूरी एलफा वेट में आये यहां पर देखेगा यह 13 है यह कि 25 और 9 कितना होता है आपका आप देखेंगे तो 5 और 9 14 होता है तो 14 में 9 जोडिएगा 14 और 9 कितना होगा 23 मतलब क्या हैगा डबलू आएगा एक यह ऑप्षन बचा है यह आपका आंसर है आसाने से किया आजा सकता है डी नहीं आएगा एंसर आएगा अगर आप घड़बड क कर देंगे तो दिक्कत हो जाएगे तो आपको पता होना चीए यह आपको छोटी-छोटी बाते पता होने चाहिए कि वृस्फल खेश norm लेक्ष होता है विमतलब 28 होता है कि मतलब 29 मतलब 30 थी 30 31 21 यहां तक तो लगबग आपको आइडिया होना चाहिए यह आपको छोटी-छोटी बाते पता होगी तो आपके लिए चीज़े आसान होती है कब मैं किसको क्या लिख सकता हूं यह इस जीवन में बहुत ही जरूरी है अगला प्रश्म बताइए क्या अंसर आगी दिखनी रहा होगा वेसे तो नहीं नहीं दिख रहा है फिर भी आपकी आत्मा के शान्ती के लिए बता देता हूँ कि यहां पर चोकोर बना हुआ है कि यह स्क्वेर बना हुआ है यहां पर यह वाला साथ यह देखिए यह जो बीच में डाइग्राम बना हुआ है यह ऐसा बना हूँ सबसे अंदर डाइगराम ऐसा बना हूँ मैं बता देता हूँ हो क्या रहा है जो सबसे अंदर वाला डाइगराम है वो सबसे कहां आ रहा है बाहर आ रहा है और जो ये वाला डाइगराम है वो कहां जाता जा रहा है अंदर जाता वा जा रहा है तो मैं बस एक ही काम कर रहा हूँ, सबसे अंदर वाले डाइगराम को कहा लेके आ रहा हूँ, बाहर, यहाँ पे सर्किल था, तो सर्किल को कहा लेके आ है, बाहर लेके आ है, तो यहाँ पे सबसे अंदर स्केर है, तो सबसे बाहर किसको लेके आ हैंगे, स्केर को लेके है, स्के पुझा उसके बाद कुण सा डाइग्राम होना चाहिए आपके बास सट बुझा आप यह पंच बुझ नहीं लिख सकते हैं सट बुझ आएगा कि अंदर वाले डाइग्राम को बाहर निकाले वाकि सारे वैसे के वैसे हैं तो आपके बास एक यह उप्षन बचाया डी यह अंस जितने ज़्यादा प्रशन करेंगे उतना ही आपको आइडिया लगेगा कि आपको क्या करना चाहिए याद रखिएगा एक्जाम में पैटन सेम रहेगा किशन नहीं आ रहेगा कभी-कभी लोग गलती कर देता है कि होता अपने आँखों के सामने है पर आपन कर नहीं सकते ह अभियास अपना जारी रखिए रजल्ट क्या रहेगा उस पर डिपेंड नहीं करता है अभी कॉमन वेल्ट गेम चल रहे उसमें जो फ़र्ष्ट पोजिशन पर आता है उसको गोल्ड मिलता है सेकिंड वाले को सिल्वर मिलता है लेकिन थर्ड वाले को ब्रोंज मिलता है किजेगा किन दो साइन को आपस में बदल दिया जाए आई एक प्लस और भाग को चेंज करना तो सबसे पहले देखेगा मैं आप जब भी ऑप्शन की बात आए तो आपन कहां से चेक करेंगे लास्ट में यहां पर तो कोई साइन ही नहीं एक्च्छल में यहां पर डिवाइ लेके आई है यहां पर प्लस लेके आई है भाग देंग कितनी बार गया दो बार सबसे पहले बाग कोल करते हैं बाग के बाद गुना कोल करिए गये दो आठ को दो से गुना करेंगे 16 और 13 यही तो चाहिए था 19 दे रखाए बिल्कुल आपका सी अंसर आ गया आसानी से होने हो गया है बुत्रे का कैसे आई सिर्फ मतलब है आपके प्रयास का आपने प्रयास कितना अच्छा किया इस पर डिपेंड करता है क्या आप सेल्प सेटिसपाइड है या नहीं अपने आप से संतुष्ट है या नहीं तो कभी आपको आगे जाने नहीं देना चाहती है कुछ नहीं कुछ कमी आप में जरूर बताएगी तो यकीन रखिएगा आपने आप पे आगे बढ़िये पर मेहनत भी करिएगा ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना एठाको जल्दी से बताएगे क्या उत्तर आएगा बिना किसी लाग लपेट के डारेक्ट उत्तर बता सकते हैं देखिए A, B से 25 वर्स छोटा है इसका मलब B की जो आईउ आएगी वो A की आईउ में कितना जोडने पे आएगी 25 बराबर हो जाएगी दोनों की आईउ अगर A की आईउ में 25 जोड़ दो तो बराबर हो जाएगी साथ आएगे बटी अगर 15 वर्स के बाद B की आईउ तो B की वर्तमान आईउ अगर B है तो 15 वर्स के बाद क्या होगी B पलस 15 होगी आईए तो C की आईउ भी क्या होगी C पलस 15 हो जाएगी B की जुप 15 वर्स की बाद की आयू है वो C की आयू की क्या हो जाएगी दो गुनी हो जाएगी म deci हना, C की आयू का अगर डबल कर दो तो वो किस की आयू के बराबर हो जाएगी B की आयू 15 वर्स के बाद है तो मैंने दोनों में 15 जोड़ दिया है आ इे P की वर्तमान आयू अपने B ली है वो C की वर्तमान आयू के कितनी है तीन गुनी है जो भी C की आयू है उसका कितना है ट्रिपल तीसरा मल्टीपल पका गोई देकर तो किस्टन ने पूछा है कि बताईए A की वर्तमान आयू क्या होगी तो 30 और 25 कितना हो जाएगा 55 हो जाएगा पका गोई दिकत B की आयू कितनी है 55 और 55 किसी का 3 गुना नहीं तो इसको आपने एक बार के लिए अटा सकते हैं अगर मैं 20 वर्तमान रखता हूँ तो 20 और 25 कितना होगा 45 45 क्या है 3 गुना है इसको रखोंगा तो 25 और 25 कितना 50 एक जगा 25 रखेंगे 53 गुना नहीं होता है क्योंकि B की आयू 3 गुनी होनी चीए इसको रखोंगा तो 15 और 25 और 40 भी 3 गुना नहीं होता है तो एक्जाम्पल के तोर पे आपको यहां पे एक बार क्या रखना चाहिए 20 वर्स अगर आप यहां पे 20 वर्स रखेंगे तो B की आयू कितनी आएगी 45 एक ही कितनी है 20 है तो C की आयू कितनी आजाएगी भाई या 15 आजाएगी 15 तो 45 होता है यहां पे 45 रखेंगे 3 का भाग देंगे बात बन जाएगी C आपका अंसर आगए आसानी से उने वाला प्रशन है अराम से किया जा सकता है यूश्य नमर आठ बताएगे क्या आएगा कल 9 अगस्त है और अपनी अकेडमी चार वर्स कम्प्लीट कर लेगी कल नो अगस्त दोजार अठारा रोम नमर दो तो आगए था सी यल केरियर अकेडमी के ऑफ-लाइन प्लेट्पॉम पर शुरू किया था यह से खोड़े से बच्चे थे धीरे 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 कार्मा बढ़ता गया और आपन अपनी मंजिन तक पहुंसते गया अधिरे धीरे मना धीरे सब कुछ होए माली सिंचे सोगडा री तु आये फ़लो आए साब क्या करिये अगर दोनों तरफ के लेटर सेम होते तो क्या करते अगर इसा आपके सारे लेटर वहां से उठाए तो यह भी उला नहिएंगे अगर सारे लेटर वहां से उठ्वाण हो रहा न अअगर और शिप्टिंग के लिए इस पहले लेटर से आके बात करतें ती से एक कि पूछेगा कि आप किसके ज्यादा पास है तो टी बोला मैं तो पिसके में क 것으로 से तो हाहिए युद एक पंद्रह है यह 14 एक जोंटे एक करिये एकर ऐनिसवाइस से प्लस से करिये हम आपका unterstützen różnych माइन्स एक तो पलस एक माइनस एक कर रहें है यहां पे पलस एक माइनस 一 पलस एक माइनस एक करिएगा. B में से P में एक जोड़ेंगे C आएगा. O में से एक कम करेंगे N आएगा. W में एक जोड़ेंगे X आएगा. L में से कम करेंगे क्या आजाएगा K आजाएगा. कहीं दे रखाएगा? T option. QC number 9. बताएगे क्या answer आएगा? पूपर रहा है कमें चलिए साथ तोड़ो तोड़ो आए साथ क्या करिएगा जब भी ऐसा प्रशन आए आपको जो वर्ड पूछा गया अगर वो कहीं कोमन ना मिले सबसे पहले बात को कोसिस करिए वो कोमन ओना चाहिए अगर वो कोमन ना मिले तो उसके आस पास के दोनों लेटर फोमन होने चीए तो देखे मांने पे यहां लिखाओ तो प्रिज्ट और अटेंशन को आपको गायब करना है तो देखे प्लीज इसमें और इसमें है विक्षैट दो इसमें और को निकल लो तुम्हारा काम हो गया हαι अटेंसिन इसमें इसमें और इसमें गर आप देखेंगे ता क्या कोमन आपके सामने जैड यू डीट्र स्क बोलो तुमारा भी काम हो गयाई बचा क्या है आर यू डबलू बचा है आर यू डबलू ए ओक्षिन में है यह आपका अंसर है असानी से होने वाला प्रशन आराम से किया जा सकता है किसे नमर दस किसे नहीं अपने आप में एक जादू है आपको समझ में आएगा मैंने जो पढ़ाया था उसका मिनिंग क्या कि कि अगर्विश्ट करने दो इस जानना चाहता है कि या सीखें आप अब तक मानें गें नहीं मतलब जल्दी से अंसर दे दिया अब तक लोग सोचेंग उससे पहले तो अंसर दे चुके फिर भी बिना सोचे समझे उत्तर मत दीजिएगा यह हैं पका आए सिरीज के नंबर पास पास आप बोलेंगा आपको कोई सपना आया बिल्कुल आया अगर आप ऑप्शन देखेंगे तो सारे ऑप्शन सो से उपर है और सो का अगर डबल करते तो दो सो होता है और एक सो ओठावन दो सो के पास में नहीं है पका ओए लिकत तो सिरीज के नंबर क्या है पास पास है सिरीज अचानक से तब बढ़ती जब कम से कम क्या होता वाजाए डबल होता वाजाए तो आपन क्या करने वाले अंतर लेने वाले और मैंने जैसे ही अंतर लिया 12 का आया यहां पे 6 का आया यहां पे 6 का आया और आप से खुब सारी बात हैं हम आपको बता चुके हैं खूब सारी ऐसी बात हैं आपको शिखा चुका हूं जो आपको पहले से आनी चाहिए दिखिए यह जो तोंसेप्ट है यह है यहां पर एवह लेकिन अतने से काम नहीं चलने वाला है आपको यहां पर निकालना पड़े बेंगा और यहां पर करना पड़े तो अठारा की दो यूनिट लेके आई एक कितनी होती है तिसोती है तो यहां पे जो अंतर है वह 45 का होना चाहिए आप बोलेंगे आप ऐसे क्यों कर रहें कि अगर किस सर्माक बीच में तो मैं कितनी तरफ चेक करके देखूंगा दोनों तरफ एक तरफ करके आसानी से होने वाला प्रशन आराम से किया जा सकता है अगला प्रशन आपके सामने बताए क्या अंसर आए हल एक क्या कीजिएगा रेंक दीजिएगा कितनी है एक है तीन है छे है दस है पंदरा है कितना जोड़िएगा दो तीन चार और कितना पांच कितनी रेंक आप जोडने की जुरूरत नहीं है कितना जोड़िएगा दो जोड़िएगा 22 में 3 जोड़ेगा तो 25 आपको दिमाग में चलना चाहिए 25 और 29 मतलब 4 जोड़ा है यहाँ पे 5 जोड़ा है बात बन रही है 14 और 2 16 होता है 16 और 3 19 होता है 19 और 4 23 होता है और 23 और 5 कितना होता है 28 मतलब B बिल्कुल बात बन रही है यहाँ पे 21 है 23 कितना जोड़ेगा 2 26 है 2 जो आराम से किया जा सकता इस नमर बारा क्या की जीएगा आएंच मंगल भी एक गरह और सुकर भी एक क्या है गरह है लेकिन दोनों क्या है अलग लग है दोनों को दोनों किस में आते हैं प्लैनेट में आते हैं पर दोनों को दोनों अलग है यह आपका अंसर है दोनों का अपस में कोई रिश्का है सच लिए साथ आपको क्या करना है आरेंज करना है इनको अब मैं काफी बच्छों से पूछता हूँ क्या आपको जीमेल चलाना आता है क्या आपका जीमेल अकाउंट है तो वो बच्चे काफी बच्चे बोलते कि नहीं है तो उनके लिए君ुस्टें रसाब ऐसे आएगा वो क्या करते जिस केफे पे फोर्म बरवाते हैं उसी की इमेल आईडी डलवा देते हैं आई गोर से सुनियेगा सबसे लाष्ट में क्या होता है और सबसे पहले क्या होता है इसे से आप लगबग आईडिया लगा पाएंगे गोर से सुनियेगा सबसे पहले क्या होगा वईया इनमें से कंप्यूटर को सुरू करेंगे ना तो सबसे पहले तीन नंबर आएगा तो इसको बोलो तुम तो निकल लो तुमारा तो काम हो गया है सबसे लास्ट में क्या होगा वह या मेल भेजेंगे मतलब सबसे लास्ट में छे नंबर आएगा तो इनको भी वोलो तुम भी निकल लो क्या आशर आए यह आपका अन्सर बस खता कुछ करने के जरूर तुम नहीं थी फिर भी आत्मा की शान्ति के लिए कर लेते क्या पता बा करेंगे मेरा यह कमपोज करेंगे अगर आप देखते हैं मोबैल में खोलते होगा इधर फ्लस थे उसकी करेंगी तो उसके लिखेंगी नहीं वह आपक著 लिखने कि कि आप किसके रिगार्डिंग भेज रहें क्या है जैसे आपन बच्पन में क्या लिखा करते थे अर्जी लिखा करते थे कि विशे दो दिन के आउकास है तुवेसा वहां पर भी लिखना होता है नीचे आपन कंटेंट लिखते हैं और लास्ट में आपन क्या कर देते हैं आप कि या करिए गया कि अब से पहले प्राइम नंबर नहीं है क्योंकि यह समसंख्या यह समसंख्या और इसमें तेरा गवागी जाता है स्केर भी नहीं है कि स्क्यार के आसपास मिल्टीप्ला कि आपको मैंने काफ ही वार सिखा/. है जब भी प्राइम निम्मर याद कराए है कि तेरा साथ ही कितना होता है क्यान में होता है अगर आपको पहाड़े आते हैं तो आप अराम से कर सकता है अराम से किया जा सकता पहाड़े आने ची आप तो अगला प्रशन किस्ट नमर 15 झाल याद कि अभर आपको गो ही कि तेरा स्वित है प्रत अन्सीट साथ तेले आने लो शखको किई आते हैं पर आते हैं तो रेश्यकित्ता कि आपको JEटे हैं आई जहाँ पर A है वहाँ पर क्या लिखेंगे जोड लिखेंगे जहाँ पर B है वहाँ पर क्या लिखने वाले गुना जहाँ पर C है वहाँ पर गटाना वाई है C की जगह माइनस लिखने वाले A की जगे क्या लिखने वाले जोड लिखने वाले B की जगे क्या लिखने वाले multiply A की जगे क्या लिखने वाले A की जगे जोड लिखने वाले B की जगे क्या लिखेंगे भाग लिखने वाले B की जगे क्या लिखेंगे भाब लिखेंगे और d की जिएगा भागों यह मैंने sign put कर दिये सब से पहले किसको उल करते हैं जो bracketอ सबसे पहले अंदर वाले bracket को उल करूं건 कितनी बार भाग जाएगा तीन बार यह brело ब्रेकेट को सोल करें यहां पर भागे 27 मंंदें, कितनी बार आएगा नो बार तो आपका यह बन गए 46 इस ब्रेकट को ऐसल कर लीजएकं कितना हो गया ठाथ एक इस चाहका प्लस पर दोर यह बनगे सिर्वर को साथ ना होता है 15 अब मैंने ब्रेकेट कर लिए है बाग को लिए बारा को लिए जोड कर लिए जोड करने तो झींड आपका ऐसे कर दिया है तो आप क्या करिए पलस पलस वालों का एक तरफ करिए कितना और 70 70 और 12 कितना होता है 28 यही तो जादू इनको भागने दो किस्टन नहीं पड़ेंगे यह सब्सक्राइब कुछ भी हो जाए वो तो सीधा ऐसे देखें अच्छा इसमें यह डूंड़ना यह लो मास्टर जी यह रहा यह रहा यह देखो सही यह रहा पहला यह चाहिए था हमें अरे यह नहीं चाहिए है मुर्खो इधर देखो कौन सा नहीं है और जब भी ऐसा प्रशन आएगा पहला ओप्शन ऑल्मोस्ट ऐसा होता कि जो सम्माइट होता है और आपन देख तो यह से फूल जाते क्योंकि अपनी आपको मैं कितनी बार बता लूं कितनी बार समझा लूं इंसान के एक क्योंकि देखेंगे को इसको देखेंगे तो यह अगर आप इसको देखेंगे तो यह को हैसी क्लेकी करों फ़िए यहां पर इदर आ और ये लेकिन ये पूरा कहीं पर करके कैसा नहीं बनारी तो यह संभाइद नहीं है मेरे को नहीं ओअरे है यह तो अदी more यह आप तो सरे सगी है और जिब रजल्ट आता है साथ कि एक लड़किया आ tut से कांइब पनी तौस Łamb तो कल आप सबका स्वागत है CL के रेकेडमी के दोनों ही प्लेटफॉर्म पर ने की वजाए पुराने कपड़े पहन के आएंगे तो भी चलेगा हातों में रीबन बांद के आना है तिरंगे वाले टॉपी लगा के आनी है हाँ नहाके सबसे इंपोर्टेंट जी नहाके है राना वानों का मेल वेल निकाल के आईएगा मैं जो बात बलूँगों अच्छे से सुननी चाहिए आप से एक प्रेड निकलवा दूँगों है ठीक है वैसे रीबन बांद के आईएगा वह पहले बच्पन में मानते थे ना स्कूल में पंद्रागास सब भी जनुए जोस हुआ करता था आप तो वह जोस बचा नहीं है बच्चों हम छोटे छोटे थे पूरा ऐसे तिरंगा म लपेट के बेस्तित घरवाले जिंदा को अधिर का दर्वाद में तो पी पेना के वह पेना के ड्रेस भी वैसे वाइट कलर की कि आप तुम्हारा कामा अंसर देने मेरा काम बाते करने आये साब क्या करिये गए ऑफ भया यह यह इतने उटल है आठ उत्तर मुखी है मतलब उत्तर की और मुव है जैसे आपका मुव में वैसे इनका मुव है पर W, P आएगा उसके पहला दूसरा और तीसरे नंबर पे कौन आएगा W होई दिक और? आए यह बैटा, E, P और V के बीच में बेठा है अब P और V यहांपर भी हो सकता है P यहांपर भी हो सकता है, V इधर होगा V इधर होगा, P यहांपर ऐसे भी हो सकता है लेकिन इसने बोला कि S V के बाएं को तीसरे स्थान पर है तो V को यहाँ आना पड़ेगा तभी तो देखिए पहला दूसरा और तीसरे कोन आएगा S आएगा बाएं बाग इधर होता है S बाएं ही हो रही है द्यान रखेंगे तो यहाँ पर किसको आना पड़ेगा P को अगर P यहाँ पर आगे तो 1, 2, 3 और 4 यहाँ पर कोन आजाएगा आपका W आजाएगा 1, 2 और तीसरे स्थान पर है कोन आजाएगा आपका W आजाएगा पका गोई देकर तो कितने लोग होगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 होगे आगे बढ़िएगा आगे अगर आप पढ़ेंगे तो आपने कोई लाइन थोड़ी छोड़ी है W के ठीक दाएं पर उसमें W किसके ठीक दाएं पर उसमें? UK W है किसके? UK तो W इदर आएगा पकागोई देकर आर, P के दाएं तीसरे स्थान पर है तो R है वो P के तो P यहाँ पे तो पहला, दूसरा, तीसरा यहाँ पर कोन है? जो बच गया है वो यहां पर आ जाए कौन बच गया आपके सामने क्यों बच गया और आठ के आठ जगा आ गई है तो S के दाएं चोथे स्थान पर कौन है तो S यहां पर है दाएं इधर वाला है पहला दूसरा तीसरा तीसरा चोथे पर कौन है R है भी आपका अंसर आजाएग तो पहले वो राखे आया करती तो जो मतलब ऐसे फूल पत्ती और इतनी बीच में लुगदी सी लगी होती दूर से चमकती थी वो उतनी बड़ी क्या कीजिएगा सीरीज अचानक से बड़ी देखिए 653 और तेरा सो में जाजा दूर है आपको मल्टिप्लाई की तरफ आना ची और डारेक मल्टिप्लाई करने से नहीं आए तो मल्टिप्लाई करके जोड़ा घटाए जा सकता है आए 653 को कितने से गुणा करें साड़े 600 को अगर दो से गुणा करते तो ठेरा सो हता है अगर आप इसको दो से गुणा कर लेंगे तो कितना हो जाएगा साड़े 600 को दो से गुणा करेंगे चैह तेरा सोचे में कितना जोड़िएगा कि JC 151 हो गया है 51 कितना जोरियेगा 2 मतलब एक बार दो से गुना करके तिन जोरा निग वर थी इन से धूना खरके बोड़ा तो यहां पर इसंस्टैच नारे और धूरियेगा अपक्ने से रिड्र करके तो इतले 502 कितना अंसर डी किस्सर नम्मर उननेश मेरे ने मेज बताईए कर देके सबसे पहले भी है तो क्या बनेगा भी उल्टा तो नहीं सकता भी का पक्का कोई दिए कि इसके वाद जी है क्या आर उल्टा हो सकता कि इसको बोलो घर जाओ आई क्या एल उल्टा हो सकता है कि इसको बोलो तुम भी घर जाओ कौन सा उप्शन बचाए डी आपका अंसर है आसानी से किया जा सकता है अराम से होने वाला प्रशन इसको मौड के अगर ओपन किया जाए तो बताए इनमें से कौन से आकरती बनेगी सबसे पहले नहीं और जाप सबसे लास्ट में फॉल्ट के सबसे लास्ट में यहां फॉल्ट के तो यहां पे अपन करें अपन करेंगे देखें इससा पास में तो पास बनेगा यह दूर है तो दूर बनेगा और यह दूर है तो दूर बनेगा अब देखिए इसे बाहर तो निकलने से रहा तो इसको तो आपने अटा सकता हूँ आए अब आपन इसको इधर ओपन करेंगे तो दो ही तो गोले बनेगे क्या इसे चार गोले बन जाएंगे कि दूसरा को गोला आए नहीं तो आपके पास एक प्योंप्शन बचारों ओप्शन क्या है सी है सी आपका अंसर इस नमर 21 कि अब आए आए क्या करिएगा सबसे पहले जिसके पास सभी लगाओ तो सारे कि सारे फल क्या है पत्ते है कुछ आम क्या है सड़े वे अब आम तो यहां पर अभी तक आया नहीं है जबी सडे क्या है धान से रखियेगा यह सारे सबी सडे फल क्या है पत्ते हैं और कुछ आम क्या है सडे वे अंक नोट लगावा नहीं तो मैं सबको क्या लिख सकता हूं बराब कुछ पत्ते किसमें आएंगे सडे वह में आएगा सई बात है आप देखेंगे पत्तो का ये वाला विस्सा किसमें आएगा सड़ेवा में आएगा कुछ आम फल है उपर से देखें कुछ आम क्या है फल है बिल्कुल कुछ आम किसके अंदर आएंगे फल में आएंगे क्योंकि देखिएगा कुछ जब सारे सड़े वे किसमे आ रहे है फल में आ रहे है और कुछ सड़े वे क्या है आम है तो कुछ फल आम होना लाजमी है तो ये बात और ये बात दोनों जोगे सही है सभी पत्ते या तो सड़े में आम है ये जरूरी नहीं है क्या पत्तों का ये वाला इससा सड़े और आम दोनों में आ रहा है ये वाली बात यहाँ पे गलत है यहाँ पे सही है एक जगे गलत हो गया है तो आपका अंसर आएगा दूसर पहला और दूसरा किस ऑप्शन में दे रखें डी ओप्शन चले अगला प्रशन करते हैं कि क्या कीजिएगा सबसे पहले जब भी ऐसा प्रशन आए काउंटिंग करते हैं बंद रहा है तो पांच या पीन में बांट सकते हैं लेकिन नंबर ओफ लेटर जादा है तो कितने में बांट येगा पांच में एक दो तीन चार और पांच और लास्ट में है तो है यहां पर भी लास्ट में है आएगा यहां पर शुरुआत में सी है तो सी आएगा यहां पर तो V है तो V आएगा, यहां पर क्या आने वाला है? B और N आने वाला है, यहां पर क्या आएगा आपका? V आएगा और यहां पर क्या आएगा? N आएगा, तो answer में आएगा V, H, C, B, N यह आपका answer है, असानी से जोने वाला प्रशन है, आराम से किया जा सकता किसर नमर तेईस, बता डानिया क्या अंसर आए आए, देखती ही पता चल रहा है P की रेंग 16 होती है, इसकी 5 होती है, इसकी 14 होती है 16 में कितना जोड़ा? 1, 17 आया इसमें 2 जोड़ा और इसमें कितना जोड़ा? 3 C की रेंग 3, 3 और 1 कितना होता है? 4 होता है A की रेंग 1 और 2 कितना होता है? 3 होता है P की 16 और 3 कितना होता है? 19 होता है A option में दे रखा है, A आपका answer ये तो बच्चो वाला पुर्षिंट है क्यूसर नमर चोईस, बताए क्या answer आए इसके बाद एक क्यूस्टन और है वस जितने लोग देख रहे हैं सबसे रिक्वेस्टर वीडियो सेर करते वे जाए, लाइक करते वे जाए ये आनन्द उठाते है क्या दोनों तरफ के लेटर सेम है? नहीं सेम होते तो अरेंजमेंट करते है आए, जी ज्यादा पास किसके F के? F से G कैसे आ सकता है? एक जोड के ये 18 और ये 19 एक जोड़ा ये कितना है? आपका 15 और 14 माइनस एक किया ये कितना है? आपका 14 और 15 प्लस एक किया 20 से 21 प्लस एक किया 9 से 8 माइनस एक किया E से D माइनस एक किया यहां पे एक जोड़ा, अगर आप देखेंगे तो प्लस माइनस प्लस माइनस नहीं हो रहा है, ऐसे नहीं कि प्लस एक माइनस एक ऐसे नहीं हो रहा है, कहीं कहीं माइनस एक हो रहा है, और माइनस एक तीन जगावर, तीनों की तीनों क्या है, वोबल है, वोबल में से एक कम कि जो खाए ऐगा इसको घर मेच सकते क्या आपके पास option मचा यह आपका अनसर आएगा वोगल में से कम करें में कोंसोनेंट में जोड रहे आंती इंप्रशन बताए क्या उत्तर हो कुछ आए सबसे पहले देखें छोटे से बड़े की तरफ जाते हैं 11 से 14 नमबर पास पास है अगर आप देखेंगे तो गुणा करने से तो आएगा नहीं देखेंगे दोनों मुटिप्लाइ करने से नहीं आगा यहाँ पर लाश्ट में एक है यहाँ पर चार आप अगर देखेंगे तो इसके स्क्वेर के लाश्ट में 6 होता है और इसके स्क्वेर के लाश्ट में एक होता है दोनों को माइनस करूँ 6 में से एक कम करूँ तो 5 आता है बात बन सकती है 14 का स्क्वेर 16 में 121 माइनस करिएगा बिल्कुल पिछेतर आ रहा है 15-16 का स्केर कितना होता है 256 15 का ये होता है माइनस करेंगे तो बिल्कुल 31 आएगा तो किसके स्केर में से मैं कितना माइनस करूँ आपका 81 माइनस करूँ तो आपका क्या होना चीए last میں 8 बचना चीए पका गोई देखता आपको कितना चीए 88 चीए तो आपको 81 माइनस करना है किसी square में से square में से square में से square माइनस कर रहे ऐसे number का square लिखू हूँ आ जिसके last में कितना होना चीए 9 होना चीए और 9 किस किसके square के last में होता है या तो कोई नमबर जिसके लास्ट में तीन आए या कितना है साथ अगर किसी भी संख्या के यूनिट डिजिट का सम दस होता है तो उनके स्केर का लास्ट वाला डिजिट हमेशा सेम होगा तो तीन और साथ का जोड कितना है दस है तो सात वाला तो यहां पे कुछ है नहीं तीन वाला तेरा है तेरा का स्केर यह है माइनस करिए गाठ बचेगा सोला में से आठ जाएगा गाठ बचेगा तेरा आपका अंसर है आपको अगर आपको ये रूल बताये थे आईए एक और नो, दोनों का जो और दस है तो जिस संख्या के लास्ट में एक और नो आएगा उसके स्केर के लास्ट में हमेशा एक आएगा दो और आठ वाले का सेम आएगा तीन और साथ वाला के सेम आएगा चार और छे वाले के सेम आएगा इसी तरह से चीजे बढ़ती भी जाती है आज की कलास के लिए तना ही उमीद करता हूँ आपने सीखा